हम अपने जीवन में जो कुछ भी इकट्ठा करते हैं, जैसे तनख्वाह, शोहरत, दौलत, हमारे शरीर का फैट, सब कुछ, हम कह सकते हैं कि वो मेरा है, मगर वो मैं नहीं हूँ। मैंने आपको कहते सुना है, और ये बहुत ही तार्किक बात है। मैं कह सकता हूँ कि घर मेरा है, मगर वो मैं नहीं हूँ। ये शरीर मेरा है, पर ये मैं नहीं हूँ। फिर मैं क्या है? अगर मैं वो सब छोड़ दूँ जो मैंने कमाया है, अगर मैं वो सब छोड़ दूँ, फिर मैं क्या रह जाऊँगा? मेरा अस्तित्व क्या होगा? मैं ये जानना चाहता हूँ।
अरे आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? कृपया बैठ जाइए। खैर, आप क्या हैं? अभी आप जिसे मैं कहते हैं, वो बस विचारों, भावनाओं, धारणाओं, पूर्वाग्रहों, सिद्धांतों, विचारधाराओं की एक गठरी है। वो कई सारी चीज़ों का एक मिश्रण है जो आपने इकट्ठा किया है। आप एक स्क्रैपबुक हैं। ये सुनने में अच्छा नहीं लगता। नहीं, आप एक कॉकटेल हैं। क्या हम उन्हें थोड़ा अपग्रेड करें? आप फूलों का एक गुलदस्ता हैं। ठीक है? तो आप क्या हैं? ये घटना ओहायो यूनाइटेड स्टेट्स में सिंसिनाटी हवाई अड्डे की है। लोग एयरलाइन टिकट बूथ में चेक इन की कतार में थे। एक आदमी कतार तोड़कर सीधा सामने आ गया और अपना टिकट फेंका। काउंटर पर मौजूद महिला ने कहा, सर, यहाँ कतार है। उसने कहा, नहीं नहीं, मैं जल्दी में हूँ। वो बोली, सब जल्दी में हैं, आप भी उसी विमान में जाएँगे। कृपया कतार में रहें। फिर वो बोला, आप जानती हैं मैं कौन हूँ? महिला ने उसकी ओर देखा, तुरंत माइक उठाया और बोली, यहाँ एक आदमी है जो नहीं जानता कि वो कौन है, क्या कोई उसकी मदद कर सकता है? तो मैं कौन हूँ? ये ऐसा प्रश्न नहीं है जो आप किसी और से पूछते हैं। ये ऐसा प्रश्न है जो आप खुद से पूछते हैं। इसे अधिक से अधिक गहन बनाइए। अगर अगर आप खड़े होते, आप जो पूछ रहे हैं वो सुबह की प्रार्थना जैसा है। आप जानते हैं लोग प्रार्थना कैसे करते हैं? वे एक मंत्र सीख लेते हैं और अपने बच्चे को चुप कराते और बीच में फोन भी। इन दिनों मंदिर के पुजारी भी बीच में फोन उठाते हैं। क्रिसमस के आसपास ऐसा हुआ। मिनेसोटा में एक महिला प्रार्थना कर रही थी। पड़ोसियों ने उसकी आवाज सुनी। वो प्रार्थना कर रही थी, कृपया इस बार, पिछली बार उस मूर्ख सांता क्लॉज ने मेरी प्रार्थना का गलत अर्थ लगा लिया। मैं क्या चाहती हूँ? मैं एक दुबला पतला शरीर और मोटा बैंक बैलेंस चाहती हूँ। पिछली बार उसने उल्टा समझ लिया।
मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप धरती की सभी प्रार्थनाओं को देखें। हे भगवान, मुझे ये दीजिए, वो दीजिए, मुझे बचाइए। क्या ये कोई दिव्य चीज़ लगती है? या बस जीवन चलाना? जीवन चलाने में मदद। इस धरती पर जीवन चलाने के लिए ज़रूरी है बस चार हाथ पैर और काम करने वाली दिमाग की कुछ कोशिकाएँ। फ़िलहाल, सद्गुरु ये सब तो ठीक है, मगर मैं जानना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ। ये सारा मैं कौन हूँ का कारोबार बहुत प्रसिद्ध हुआ रमणा महर्षि के कारण। आपने उनका नाम सुना है? वे बंगाली नहीं है। तो रमणा ने कहा, मैं कौन हूँ और वहीं बैठ गए। आजकल लोगों को लगता है कि उन्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर वे किसी से पूछ लें मैं कौन हूँ तो उन्हें लगता है वे आध्यात्मिक हैं। मैं लॉस एंजलिस में एक प्रोग्राम सिखा रहा था। वहाँ लोगों का एक समूह था, करीब डेढ़ सौ लोग थे, जो सभी विशिष्ट लोग थे। उनमें से कई हॉलीवुड से थे और बहुत सारी युवतियाँ, जो तकरीबन एक जैसी दिख रही थी। वे बहनें नहीं थी, उनका डॉक्टर एक ही था।
And uh,
फिर उनमें से एक बोली, सद्गुरु, मैं बस उन्हें एक सरल 21 मिनट की क्रिया सिखा रहा था। क्यों? आपको अपने अंदर की ओर मोड़ने के लिए, क्योंकि अगर आप ये प्रश्न बाहर पूछेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि आप आत्मा, परमात्मा बकवास है, इससे क्या होगा? बस आपको नए शब्द मिलेंगे। देखिए, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आप एक आत्मा हैं, आप दिव्य तत्व हैं, आप आत्मा हैं, आप परमात्मा हैं, आप कहीं नहीं पहुँचेंगे। आपको बस कुछ और बकवास शब्द मिल जाएँगे। आपको बस यही मिलता है। तो मैंने कहा कि हम आपको 21 मिनट की एक सरल प्रक्रिया सिखा रहे हैं कि अपने अंदर कैसे मुड़ें। मगर आप कह रहे हैं कि इस 21 मिनट में हमें यह सब करना है, मगर रमणा महर्षि ने कहा था कि कुछ भी करना ज़रूरी नहीं। ओ, रमणा लॉस एंजलिस पहुँच गए। मगर रमणा ने कुछ नहीं किया था, ये बात सच है।
he simply sat like that, cross-legged.
वे बस यूँ ही पालथी मारकर बैठे, चुपचाप, स्थिर, पूरी तरह। चूहे आकर उन्हें काटने और मांस नोचने लगे। उनके शरीर पर जख्म हो गए, कीड़े पड़ गए। वे ऐसे ही स्थिर बैठे रहे। अगर आप वैसा कुछ न करना कर सके तो एकदम उत्तर मिलेगा, ठीक है? मगर अब कैलिफ़ोर्निया में लोग ऐसे बन गए हैं कि एक मच्छर काटे तो वे 911 पर कॉल करेंगे। हाँ, ऐसा ही है। ऐसी हालत में उत्तर मत पूछिए। तो ये एक अस्तित्व संबंधी प्रश्न है, ये कोई छोटा सवाल नहीं है। आप नहीं जानते कि आप कौन हैं, क्या ये छोटी समस्या है? हम्म?
ये एक बुनियादी समस्या है, है ना? आप उठकर अपना परिचय दे रहे हैं, आप बंगाल से आए हैं और बाकी चीजें, और फिर ये प्रश्न पूछ रहे हैं। ये प्रश्न अभी परिपक्व नहीं हुआ है। अगर आप खड़े होकर सवाल नहीं पूछ पाते और आपकी आंखों में आंसू आ जाते तो मैं बिल्कुल अलग तरीके से इस प्रश्न का जवाब देता, मगर फिलहाल ये एक मजाक है, इसलिए मैं भी आपके साथ मजाक कर रहा हूं। ठीक है? प्रश्न है, ये अच्छी बात है कि प्रश्न है, मगर प्रश्न में धार होनी चाहिए गहरा जाने के लिए, जो अब तक उतना तीव्र नहीं हुआ है कि वो किसी चीज को भेद सके। अभी ये एक साधारण सा प्रश्न है, तो अभी मैं आपको कुछ बता सकता हूं कि आप कौन हैं, मगर वो आपके अनुभव में नहीं है। अगर मैं आपको कोई ऐसी चीज बताता हूं जो आपके अनुभव में नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं? आप उस पर विश्वास करेंगे या अविश्वास करेंगे? अगर आप विश्वास करते हैं तो आप उसके करीब नहीं होंगे। अगर आप अविश्वास करते हैं तो भी आप उसके करीब नहीं होंगे। अगर आप मुझ पर विश्वास करते हैं तो आप जाकर कोई अच्छी सी काल्पनिक कहानी सुना सकते हैं। अगर आप अविश्वास करते हैं तो आप जाकर मेरे बारे में कोई नकारात्मक कहानी सुना सकते हैं, मगर आप एक इंच भी आगे नहीं बढ़े, है ना? तो अगर सच में ये प्रश्न आपके भीतर जल रहा हो, अगर आज रात ये प्रश्न आपको इतना परेशान करे कि आप सो ना पाएं, बैठ ना पाएं, उठ ना पाएं, अगर वो आपको इतना परेशान करे, फिर आप आइए, मैं आपको कुछ और दूंगा, कुछ बिल्कुल अलग।